पर वचन कहता है जब परमेश्वर को हम स्वीकार करते हैं, उसके वचन को अंगीकार करते हैं कि प्रभु यीशु मसीह आप मेरे उद्धार करता हैं, आप किसी धर्म या जाति के लिए नहीं, आप मेरे लिए आए, मारे गए, गाड़े गए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। जब आप प्रभु यीशु मसीह को स्वीकार करते हैं, बाइबल कहती है वो अनंत जीवन सिर्फ स्वर्ग जाके ही नहीं आपको मिलता, वो धरती के ऊपर भी परमेश्वर आपका शुरू करता है। इसीलिए परमेश्वर ने कहा जो विश्वासी होंगे उनका वंश बचाया जाएगा। तो वंश कहां बचाया जाएगा? स्वर्ग में कि नीचे? क्योंकि वहां तो कोई वंश नहीं है, वहां कोई शादी नहीं है, वहां कोई एंगेजमेंट नहीं है, वहां कोई डॉक्टर नहीं है, वहां कोई मरीज नहीं है। तो वो अनंत जीवन जिसकी प्रतिज्ञा परमेश्वर ने वचन में की है, वो एक्चुअल में धरती पर ही शुरू होता है। जब आप परमेश्वर को ग्रहण करते हैं, आपके डिप्रेशन खत्म होते हैं, आपके कर्ज खत्म होते हैं, जो बीमारियां, जो, जो गरीबी वंशों से चलती आ रही, जब वो खत्म होती है, वो अनंत जीवन जो स्वर्ग में आप पाएंगे उसका टेस्ट तभी से शुरू हो जाता है आपकी लाइफ में, जिस दिन आप प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण कर लेते हैं। शैतान को पता है जैसे आप चर्च जाएंगे आपके गुनाह माफ होंगे, आप अनंत जीवन को पाएंगे, आप जीसस क्राइस्ट को पाएंगे, आप मुक्ति को पाएंगे। और मैंने कहा वो मुक्ति वो सिर्फ स्वर्ग में शुरू नहीं होती। ये सिर्फ मुक्ति इस चीज का नाम नहीं है कि आप मर जाएंगे और स्वर्ग में उठेंगे। नहीं तो लोग बोलेंगे स्वर्ग किसने देखा है, किसने नीचे आके बताया क्या स्वर्ग है, हम कैसे विश्वास कर लें स्वर्ग है। तो बाइबल कहती है आपको विश्वास दिलाने के लिए कि स्वर्ग है, परमेश्वर वही काम धरती पर करता है जो स्वर्ग में होते हैं। वो आपको बीमारियों से मुक्त करता है जैसे स्वर्ग में है, वो आपको चिंताओं से मुक्त करता है जैसे स्वर्ग में है, वो आपको कलेशों से मुक्त करता है, डिप्रेशन से मुक्त करता है, श्रापों से मुक्त करता है जैसा स्वर्ग में है।